movie की स्टार्टिंग में हम लोग एक फार्मर को देखते हैं जो कि इस मूवी का एक मेन विलन है। हम देखते हैं कि यहाँ पर एक स्केयरक्रो कोई अपने फार्म में लाकर खड़ा कर देता है और हम देखते हैं कि उस स्केयरक्रो में कुछ हलचल होने लगती है, जिससे ये पता पड़ता है कि उसके अंदर अभी भी जान है, यानी कि उसके अंदर कोई आदमी या फिर कोई औरत है। हम देखते हैं कि कुछ कौवे आते हैं, उसकी आंखों को निकाल कर ले जाते हैं। इसके बाद सीन चेंज होता है और हम लोग यहाँ पर चार दोस्तों को देखते हैं जो कि यहाँ पर पिकनिक मनाने आए हुए थे। इनमें से एक फ्रेंड को वॉशरूम आता है तो वो उनसे गाड़ी रोकने के लिए कहती है और अपनी फ्रेंड को अपने साथ लेकर जाती है वॉशरूम करने के लिए। अब ये लोग दोस्तों वहाँ से फ्री होते हैं और ये लोग यहाँ पर देखते हैं कि इनकी जो कार है उस पर एक कटा हुआ अंगूठा आकर गिरता है। ये लोग बहुत पैनिक हो जाते हैं और बाहर निकल कर देखते तो उन्हें पता पड़ता है कि कुछ कौवों ने इसे यहाँ पर डाला है। ये लोग उसे हटाने के लिए वाइपर की हेल्प लेते हैं, पर वाइपर जैसे वो ऑन करते हैं तो उस अंगूठे का जितना भी खून था वो उनके विंडशील्ड पर आ जाता है। अब इनमें से एक लड़का उन लड़कियों का ध्यान भटकाने के लिए जाता है, तब कि दूसरा उस विंडशील्ड को साफ करता है ताकि वो लड़कियां पैनिक ना हो। अब इसके बाद दोस्तों ये सब लोग इस काम से फ्री होते हैं और अपनी कार में से अपना सामान निकाल रहे होते हैं। ये लोग यहाँ पर देखते हैं कि जिस जगह पर ये लोग रुके हैं वो जगह बड़ी ही एक कूल जगह है और ये लोग ये फैसला करते हैं कि ये लोग अपनी जो पिकनिक थी वो यहीं पर मनाएंगे। ये लोग आगे बढ़ते हैं, वहां पर एक बोर्ड था जहां पर नो ट्रेसपासिंग लिखा हुआ था, यानी कि यहाँ पर दूसरे लोगों का आना मना है। पर ये लोग उसको इग्नोर करके उस फार्म के अंदर चले जाते हैं और कुछ ही दूर जाने पर इन्हें पता पड़ता है कि उस फार्म के आसपास ये लोग इतनी दूर तक आ चुके हैं कि यहाँ पर कोई भी सिग्नल नहीं है। वे लोग कुछ और अंदर की तरफ जाते हैं और देखते हैं कि इनमें से जो एक लड़की है उसे दिखता है कि कुछ कौवे एक कटी हुई उंगली को खा रहे हैं, पर उनमें से एक लड़का इन लड़कियों को बताता है कि वो कोई उंगली नहीं है, वो कौवे एक कीड़े को खा रहे हैं। पर यहाँ पर दोस्तों जो मेनली इन दोनों लड़कों को पता था कि वो कोई कीड़ा नहीं, वो एक इंसान की कटी हुई उंगली थी। ये लोग उन लड़कियों को सच नहीं बता रहे थे क्योंकि ये लोग उनको पैनिक नहीं करना चाहते थे, क्योंकि वो उनकी फ्रेंड्स थी। अभी हम यहाँ पर एक आदमी को देखते हैं जो कि भाग रहा था, उसके पीछे वही फार्मर आता है जो इस मूवी का विलन है। तो इसको अपनी रस्सी से पकड़ लेता है और अपनी कुल्हाड़ी से इसको मार देता है और फाइनली ये आदमी भी मर जाता है। अब इसके बाद हम लोग फिर से यहाँ पर इन चार दोस्तों को देखते हैं। इनको यहाँ पर प्यास लग रही थी और पानी की कमी होने की वजह से इनमें से एक दोस्त अपनी वाइन निकालता है पेंट में से और एक लड़की को दे देता है। फिर ये दोनों लड़कियां उस वाइन को पीती हैं। अब ये लोग पानी ढूंढने के लिए एक पहाड़ के ऊपर जाते हैं जहां पर इन्हें अब फाइनली पानी दिख जाता है और ये लोग एक पूल के पास आते हैं और वहां पर इन्हें पता पड़ता है कि ये तो साफ पानी है और उनके ठहरने के लिए ये एक अच्छा पिकनिक स्पॉट भी हो सकता है। अब ये लोग दोस्तों वहां पर जा रहे होते हैं, इनमें से एक लड़का पूरा न्यूड हो जाता है उस पानी में नहाने के लिए। फिर इसके पीछे पीछे वो दो लड़कियां और आ जाती हैं, पर इनमें से जो लड़का था जिसका नाम कैली था वो ऐसा नहीं कर रहा था क्योंकि उन लड़कियों में से एक उसकी गर्लफ्रेंड थी जिसके साथ वो रिलेशनशिप में था। फाइनली अब वो भी उनके साथ नहाने के लिए तैयार हो जाता है। ये लोग उस पूल में बहुत सारी मौज मस्ती करते हैं और फाइनली उस पूल से बाहर आते हैं और तो अपने कपड़े पहनते हैं। ये लोग अच्छा टाइम स्पेंड कर रहे थे। अब यहाँ से वो लड़की कहती है अब इन दोनों लड़कों से कि हमें अब अपनी कार लानी चाहिए और चलना चाहिए। तब ये दो लड़के अपनी कार को लेने के लिए जाते हैं तो वहां पर जैसे ये लोग पहुंचते हैं अपनी कार के पास, हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर इनकी जो कार थी वो वहाँ पर अवेलेबल ही नहीं थी, यानी कि इनकी जो कार थी उसको कोई चोरी करके ले गया था। अब ये लोग दोस्तों बहुत ज़्यादा पैनिक हो गए थे और ये वापस उन लड़कियों के पास जाते हैं और उनको सारी घटना के बारे में बताते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि ये लोग ऐसा नहीं करते और इस बजाय ये लोग आपस में ही लड़ने लगते हैं और कहते हैं कि ये तुम्हारी गलती है। ये लोग एक दूसरे की गलती को बताते हैं। तब उन लड़कियों को उनके लड़ने की आवाज़ आती है और वो लोग जैसे उनके पास पहुंचते हैं तो वो लड़के उन लड़कियों को देखकर चुप हो जाते हैं, क्योंकि वो उनको ये सारी कंडीशन के बारे में नहीं बताना चाहते थे, क्योंकि वो लड़कियाँ कैसी भी थी वो उनकी फ्रेंड्स थी और वो उनको पैनिक नहीं करना चाहते थे। अभी मूवी को स्किप मत करना क्योंकि अभी तो इसका इंटरेस्टिंग पार्ट आने वाला है। अब हम लोग देखते हैं कि ये लोग एक आगे की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर इनको एक फार्मर देखता है, ये उससे हेल्प की पुकार लगाता है पर वो उनकी बातों को इग्नोर कर देता है, जिससे लोग आगे बढ़ते हैं। ये लोग उसके फार्म में घुसने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि वहाँ पर एक कांटों का जाल है जिसमें से बाकी सारे लोग तो निकल जाते हैं पर इनमें से जो एक लड़का था वो वहीं पर रह जाता है। वो उससे निकलने की कोशिश करता है पर जो वो कांटे थे वो उसके पैर में गड़ जाते हैं। कैली उसकी हेल्प करता है उन कांटों को निकालने के लिए, पर यहाँ पर उसका जो खून था दोस्तों इतना ज़्यादा निकलने लगता है तो कैली अपनी शर्ट से उसके खून पर पट्टी बांध देता है, जिससे उसका खून का जो फ्लो था वो रुक जाता है। अब ये लोग एक स्केयरक्रो के नीचे आकर रुकते हैं और यहाँ पर ये लोग देखते हैं कि हमें किसी की हेल्प लेनी चाहिए क्योंकि जो लड़का था उसका दर्द रुक ही नहीं रहा था। अब इनमें से कैली था वो अपने दोस्त की यानी कि जिस जो दूसरा लड़का था उसकी गर्लफ्रेंड साथ फील्ड में आता है और वो उसे कहता है कि हमें हेल्प लेनी चाहिए, पर वो लड़की आगे बढ़ने से मना करती है और उसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करती है, पर कैली उससे मना करता है, पर फिर भी वो लड़की नहीं मानती और उसके साथ ज़बरदस्ती करने लगती है। इसके बाद हम यहाँ पर उस लड़के को देखते हैं जो कि कैली की रिलेशनशिप में था जिस लड़की से, उस लड़की के साथ होता है और वो उस लड़की से कहता है कि तुम मेरे लिए एक सिगरेट जलाओ। यहाँ पर हम कैली और उसकी दूसरी लड़की को देखते हैं जो कि इंटीमेट हो रहे थे। अब पीछे से एक आवाज़ आती है और वो फार्मर कैली को बेहोश कर देता है और साथ ही साथ वो लड़की भागने की कोशिश करती है तो उसको भी वो बेहोश कर देता है और अपने साथ लेकर आ जाता है। अब दोस्तों ये बहुत ही स्लैशर सीन इस मूवी में आने वाले हैं तो स्किप मत करना। हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर वो लड़का उस लड़की से सिगरेट जलाने की कह रहा था, तभी उस लड़की की नज़र उस स्केयरक्रो पे जाती है, जहाँ पर वो कहता है कि वो जो स्केयरक्रो है उसकी शक्ल एकदम आदमी जैसी लग रही है। अब यहाँ पर वो लड़का उस लड़की को लेकर फील्ड में चला जाता है क्योंकि उसे वॉशरूम आ रही थी। यहाँ से सीन चेंज होता है और हम लोग उस लड़की को देखते हैं जिसको फार्मर उठाकर ले आया था अपने घर पे और उसको बांध रहा था। अब वो लड़की इतना ज़्यादा चिल्ला रही थी तो वो फार्मर उसका जो मुंह था उसको एक रस्सी से सील देता है ताकि वो चिल्ला नहीं पाए। अब वो देखते हैं कि फार्मर एक दूसरी बॉडी को लेकर जाता है, डेड बॉडी को, जिसको वो स्केयरक्रो पे टांग देता है। अब एक लड़की देखती है कि वो जो स्केयरक्रो था उसके मुंह से बहुत सारे कीड़े आ रहे थे, तो वो लड़की डर जाती है और यहाँ पर वो लड़के से कहते हैं कि तुम्हें जल्दी वॉशरूम करना होगा, हमें निकलना होगा। अब यहाँ पर जिस लड़की को वो फार्मर पकड़ के लाया था वो बहुत ज़्यादा ज़्यादा चिल्ला रही थी, तो फार्मर उसके ऊपर एक ड्रग्स का इंजेक्शन लगा देता है जिससे वो बेहोश हो जाती है और उसको एक मास्क पहना देता है जो कि उन scarecrows ने पहन रखा था। अब हम लोग देखते हैं दोस्तों उस लड़की को पीछे से एक आवाज़ आती है और उसको कोई पकड़ लेता है और उसे अपने साथ ले जाता है। या और जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर ये जो लड़का आता है उसे पकड़ता है वो उसी फार्मर का बेटा था और वो उसे कहता है कि तुम्हें मेरे साथ चलना होगा अगर तुम्हें अपनी जान बचानी है तो।
वो सुबह उस लड़की को अपने घर पर ले आता है और उसको सारी सच्चाई बताता है कि वो उसका फादर है, उसने तुम्हारे दोनों दोस्तों यानी कि जो दो दोस्त बाहर गए थे उसने उन दोनों को पकड़ लिया है और मेरे फादर ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि मेरी मॉम की डेथ हो गई थी, जिसके बाद वो ट्रॉमा में चले गए थे और पागल हो गए थे। अब यहाँ पर उसके फादर आ जाते हैं, गेट खटखटाने की आवाज़ आती है और वो अंदर आते हैं तो देखते हैं कि जो वो फार्मर था वो उस लड़की के दोस्त को फील्ड में से उठा कर ले आता है और उसको कीलों से ठोक देता है। पर जो वो लड़की थी दोस्तों ये सब सहन नहीं कर पाती, वो वहाँ पर चिल्ला पड़ती है, उसे रोकने के लिए कहती है, पर वो फार्मर उस लड़की को पकड़ लेता है और वो उस लड़की को भी फील्ड में लेकर आता है। अब हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि वो लड़की भी उसके जाल में फंस चुकी थी। वो फार्मर का जो बेटा था वो उसको वहाँ से निकालने की कोशिश करता है, उसे निकाल देता है सक्सेसफुली। वो उसको एक टॉर्च देता है और कहता है कि तुम जिस रास्ते से आई हो उस रास्ते से ही चले जाओ और तुम कुछ दूर जाओगी तो तुम्हें रोड मिल जाएगी। अब यहाँ पर वो फार्मर आ जाता है, यानी कि उस लड़की का फादर, वो उसको रोकने की कोशिश करता है पर वो नहीं रुकता और वो लड़का अपने फादर पर एक चाकू से हमला कर देता है, पर उसका जो फादर होता है वो बच जाता है और वो अपने लड़के को ही मार देता है, उसका गला काट देता है। अब हम लोग देखते हैं कि वो लड़की भागकर फील्ड में आ गई थी और वो देखते हैं कि उसका जो दोस्त था वो स्केयरक्रो बना हुआ था और उसको आवाज़ आ रही थी, पर वो उसका दोस्त नहीं था, वो वही फार्मर था। वो उसके पीछे पड़ जाता है दोस्तों और हम लोग देखते हैं कि वो लड़की भाग रही है और भागते भागते गिर जाती है। वो फार्मर उसके साथ इंटीमेट होने की कोशिश करता है पर वो लड़की उसके ऊपर चाकू से हमला कर देती है और वहाँ से भागने लगती है। उसको लगता है कि वो फार्मर जो है मर चुका है, पर वो मरा नहीं था। अब यहाँ पर वो लड़की अपने दोस्तों से मिलती है जो कि बहुत चिल्ला रहा था। वो लड़की उसकी कील जो लगी हुई थी उसके हाथों में उन्हें निकालने की कोशिश करती है, पर तभी पीछे से फार्मर आता है और उसका भी गला काट देता है, पर वो उसे पूरी तरह नहीं मारता और वो उसे बेहोश कर देता है। वो लड़की होश में आती है और भागने लगती है। भागते भागते उस लड़की का पैर टकराता है और वो बेहोश हो जाती है। और जैसे उसका होश आता है तो वो देखती है कि उसे बिल्कुल दस मीटर की दूरी पे एक कपल था कार में जो कि इंटीमेट हो रहा था, पर म्यूजिक की वॉल्यूम हाई होने की वजह से वो उनको नहीं सुन पा रही थी। पर तभी फार्मर आता है और उस लड़की को ले जाता है। इसके बाद हम लोग देखते हैं कि वो डेडली फार्मर उस लड़की को उसी के दोस्तों की तरह अपने फार्म में स्केयरक्रो की तरह टांग देता है। और यहाँ पर दोस्तों हमें एक चीज़ यहाँ पर रिवील होती है कि मूवी की स्टार्टिंग में जो हमें स्केयरक्रो दिखाया गया था वो उसी लड़की का था जिसको फार्मर ने एंड में पकड़ा था। तो गाइज फिर मिलेंगे एक नई मूवी के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।